हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका plc learning point पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे mitsubishi plc के fx3G मॉडल के बारे में। fx3G में बेसिकली चार मॉडल होते हैं, fx3G 14M, fx3G 24M, fx3G 40M और fx3G 60M। जो fx3G 14M होता है इसमें आठ इनपुट और छः आउटपुट होते हैं। 24M में चौदह इनपुट और दस आउटपुट होते हैं। 40M में चौबीस इनपुट और सोलह आउटपुट होते हैं और 60M में छत्तीस इनपुट और चौबीस आउटपुट होते हैं। अब यदि इसके पावर सप्लाई की बात करी जाए तो इसको जो हम इनपुट पावर सप्लाई देते हैं इसको ऑपरेट करने के लिए वो 100 से 240 वोल्ट एसी 50 या 60 हर्ट्ज के फ्रिक्वेंसी के साथ में दे सकते हैं, ठीक है ना। इसकी जो प्रोग्राम मेमोरी की जो कैपेसिटी होती है वो होती है बत्तीस हज़ार स्टेप और इसका जो इंस्ट्रक्शन टाइम होता है वो होता है 0.21 माइक्रोसेकंड और 0.42 माइक्रोसेकंड, ठीक है ना। यदि इसके इनपुट सिग्नल वोल्टेज की बात करें तो वो होता है 24 वोल्ट डीसी और हम सिंक और सोर्स दोनों तरह के इसमें इनपुट दे सकते हैं, ठीक है। रिस्पॉन्स टाइम इसका लगभग 10 मिली सेकंड के आसपास में होता है और इसका स्विचिंग वोल्टेज लेस देन 240 वोल्ट एसी होता है या फिर लेस देन 30 वोल्ट डीसी होता है, ठीक है, रिले आउटपुट के लिए, और 5 से 30 वोल्ट डीसी होता है ट्रांजिस्टर आउटपुट के लिए। आउटपुट फ्रॉम रिले और ट्रांजिस्टर मतलब ये चारों पीएलसी में रिले मॉडल भी मिल जाते हैं और ये चारों पीएलसी में ट्रांजिस्टर के मॉडल भी मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसके रिस्पॉन्स टाइम की। तो जो रिले बेस्ड पीएलसी होते हैं उनका रिस्पॉन्स टाइम 10 मिली सेकंड का होता है। 10 मिली सेकंड का मतलब ये कि यदि हमें किसी आउटपुट को 2 मिली सेकंड के लिए ऑन कराना है और 2 मिली सेकंड के लिए ऑफ कराना है तो वो आउटपुट हम रिले बेस्ड पीएलसी में यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। मतलब उस तरह का प्रोग्राम हम रिले बेस्ड पीएलसी में नहीं बना पाएंगे क्योंकि खुद इसका रिस्पॉन्स टाइम 10 मिली सेकंड या उससे ज़्यादा का होता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं ट्रांजिस्टर मॉडल के लिए, तो इसमें 5 माइक्रो सेकंड का जो रिस्पॉन्स टाइम होता है वो होता है Y zero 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 and Y zero zero one के लिए, ठीक है ना। मतलब इन पीएलसी में दो सिर्फ आउटपुट ऐसे होते हैं जो कि हाई स्पीड स्विचिंग के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे हमें कोई मोशन कंट्रोलर चलाना है, सर्वो ड्राइव चलाना है, स्टेपर मोटर चलाना है, तो उनके लिए हमारे पास सिर्फ और सिर्फ दो आउटपुट होते हैं, Y zero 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 and Y zero zero one F X three G P L C में, ठीक है ना। और बाकी जो अदर आउटपुट होते हैं उनके लिए रिस्पॉन्स टाइम इसमें 0.2 मिली सेकंड होता है, ठीक है। मतलब ट्रांजिस्टर बेस्ड पीएलसी में हमको रिस्पॉन्स टाइम जनरली 0.2 मिली सेकंड का मिल जाता है, लेकिन रिले बेस्ड पीएलसी में 10 मिली सेकंड का मिलता है, ठीक है ना। अब देखिए 40 और 60 आईओएस पॉइंट के जो ट्रांजिस्टर आउटपुट पीएलसी होते हैं उन पीएलसी में 5 माइक्रोसेकंड का जो रिस्पॉन्स टाइम मिलता है वो मिलता है Y002 के लिए।
अब यदि बात करें हाई स्पीड काउंटर्स की तो इसमें टोटल 21 हाई स्पीड काउंटर होते हैं और 16 जो होते हैं वो वन फेज़ के लिए होते हैं, मतलब सी दो सौ पैंतीस से सी दो सौ पचास के जो काउंटर होते हैं वो हाई स्पीड काउंटर होते हैं और सेकंड फेज़ के लिए होते हैं पाँच काउंटर जो कि सी टू फिफ्टी वन से सी टू फिफ्टी फाइव तक के काउंटर होते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के इसमें हाई स्पीड काउंटर हम टोटल 21 यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखिए कुछ इसके स्पेशल फीचर्स के बारे में देख लेते हैं। तो देखिए जो F X three U P L C होता है वो एक छोटा सा पी एल सी डिज़ाइन किया जाता है, लेकिन जो इसका परफॉर्मेंस होता है वो क्रिटिकल एप्लीकेशंस के लिए भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। इसका क्विक रिस्पॉन्स टाइम होता है, direct control of inverter and motion control system with no extra hardware. Motion control system में एक्स्ट्रा हार्डवेयर की ज़रूरत नहीं होती है, इसमें भी दो आउटपुट दिए हुए होते हैं जिसके थ्रू हम मोशन कंट्रोल कर सकते हैं। सो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो mitsubishi plc के F X three G model के बारे में। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।